हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई यूटिप चाइनल मैं हूँ पृती सो कैसे हो आप सब आई होग आप लोग अच्छ होंगे आज मैं आप लोगों के साथ अपने यह वहला लूग सेयर कर रही हूँ होप कि आप लोगों को अच्छा लगे इस मेकप को क्रेट करने के लिए मै इस प्रफिक्स का प्राइम को मैं अपने पूरी फेस में अच्छे से अपलाइक कर लिए नेक्स्ट मैं मेवली न्यूएक विट्मी फॉंडेशन ले रही हूं इस से में एक फ्लाट प५्रस के हेल्फ से अपने पूरे फेस में अपलाई कर लूगी अड न्यूयक फिटमी का कॉम्पेक्ट पाउडर ले रही हूं एक स्पॉंज की हेल्प से मैं पूरे फेस में अच्छे से अपलाई कर लूँगे ताकि फॉंडेशन अच्छे से लॉक हो जाए सो मैं हिलारी रोडा का मैट आइशेडो पैलेट ले रही हूं इस पैलेट से मैंने एक लाइट डॉंज शेट पिक किया है एंड एक फ्लाफी ब्रॉस के हेल्प से मैं लाइट ड्राउंज शेड को अपनी क्रिज लाइन पर सर्कुलर मोशन में ब्लेंड करते हुए इनर कॉनर तक लेकर जाओंगी नेक्स्ट मैं एक लाइट औरेंज शेड ले रही हूं जिसे मैं अपने आई लिट्स पर अपलाई करूंगी मैं स्वीज ब्यूटी का लिक्विट ग्लीटर ले दी हूं एक फ्लैट प्रस के हेल्प से मैं ग्लीटर को अपने आई लिट्स पर अपलाई करूंगी सो मैं एडियस का ब्लैक जल लाइनर ले रही हूं एक पैंसिल ब्रस के हेल्प से मैं अपने आई पर डबल विंग्ड लाइनर ड्रॉ करूंगी सो मसक्रा के लिए मैंने पपल का मसक्रा लिया है यह बहुत अच्छा मसक्रा है यह हमारे लैसेस को बहुत अच्छी वालियूम प्रवाइट करता है सो मैं एक ब्राउन जेल लाइनर ले रही हूं मैं अपने ब्राउस को पहले कॉम कर लोगी एंड एक एंगल ब्रस की हेप से ब्राउन जेल लेकर अपने आईब्रोस को फिल कर लोगी नेक्स्ट मैं Maybelline New York का ब्लशर पैलेट ले रही हूँ इस पैलेट से मैं एक प्राउंड शेड ले रही हूँ एंड अपने फेस के कॉंटोरिंग एरियास पर कॉंटोर कर लोंगी सो मैं सेम पैलेट से एक पिंग ब्लशर ले रही हूँ एंड इसे में चिक्स पर अप्लाई कर लोंगी नेक्स्ट मैं Maybelline New York मास्टर क्रूम हालाइटर ले रही हूँ एंड मैं इसे अपने फेस के हालाइटिंग एरियास पर हालाइटर अप्लाई करूंगी मैं ऐसे चुटा का लिपिट मैट लिप्स्टिक ले रही हूँ मैं अपने लिप्स पर एक पिंक सेट की लिप्स्टिक अप्लाई कर रही हूँ आप लोगो को मेरे यह सॉफ्ट ग्लैम रुप कैसा लगा मुझे कमेंट डाउन करके जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्लिस प्रेस कर दिजेगा ताकि मेरे आने व